Hello and welcome friends, आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे जब भी आप ट्रेन में ticket बुक करते हैं तो आपके सामने एक टेन डिजिट्स का PNR नंबर जनरेट होता है। बुक करने के बाद आपका जो है PNR नंबर जनरेट होने के बाद अगर आपका ticket कन्फर्म है तब आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, क्योंकि आपको मालूम होता है कि मैंने कंफर्म ticket बुक किया है और आपका आ, सीट नंबर एंड बर्थ मिला हुआ होता है, बोगी नंबर सारा कुछ आप में मिला हुआ होता है। लेकिन जिन भाई साहब वेटिंग में ticket बुक करते हैं उनको ये बार बार परेशानी झेलनी पड़ती है कि वो अपना ब्राउज़र में जाके हमेशा चेक करते रहते हैं कि मेरा ticket कन्फर्म होगा या फिर नहीं, और वो बार बार हमेशा चेक करते रहते हैं। और उन्हें जो ये कभी-कभी फील ये भी होती है कि भाई मेरा अभी वेटिंग घट नहीं रहा है, मैंने दस दिन हो गया वेटिंग अभी दो ही घटा हुआ है, और ऐसे में उनको जो है ये बहुत ही मुश्किल हो जाता है उन्हें जानना कि मेरा ticket उस डेट को, जिस डेट को मैं जाना चाहता हूँ, काटा हूँ, उस डेट को कंफर्म हो या होगा या फिर नहीं। तो आज की इस वीडियो में आप लोग को कंप्लीट मालूम पड़ जाएगा। आप लोग अभी चेक कर सकते हैं वीडियो देखने के कम बाद कि आपका ticket कन्फर्म होगा या नहीं। मैंने इस वीडियो में चार स्टेप लिए हैं, चारों स्टेप आपको फॉलो करने हैं। अगर चार स्टेप में सारा स्टेप अगर आपका सही बताता है तो आपको एकदम ticket कन्फर्म हो जाएगा, और अगर आ, नहीं भी बताता है तो आप लोग को जो है अगर आपने काट ही लिया है और ज़रूरी है बुक कर जाना तो आप लोग चार्ट बनने तक इंतज़ार ज़रूर करिएगा। देखिए हम जो बताएँ इस वीडियो में वो नाइन्टी परसेंट काम करने वाले हैं, लेकिन आपको चार्ट बनने तक इंतज़ार करने पड़ेंगे। मैं नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगा। हालांकि आप लोग जानते हैं कि ट्रेन का चार्ट ट्रेन डिपार्चर होने से चार घंटा पहले चार्ट बनते हैं। सो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं कि वो कौन-कौन से स्टेप हैं जो कि आपको मालूम रहने चाहिए। तो पहले मैं मोबाइल के स्क्रीन पे आ गया हूँ और फर्स्ट टाइप से मैं चेक करूँगा PNR STATUS, चूँकि ये नाइन्टी परसेंट कन्फर्म बताता है आपको एकदम जो है। सो मैं PNR STATUS डालने के बाद ये वाले वेबसाइट पे आऊँगा, आपको मैं वीडियो के लिंक ये इस इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप चेक कर सकते हैं। यहाँ पे मैं सर्च किया हूँ तो देखिए यहाँ पे जो है सर्च किया हूँ मैंने, तो जो है देखिए यहाँ पे पटना से वापी अट्ठासी परसेंट चांस बता रहे हैं, करेंट पाँच वेटिंग बताए जा रहे हैं। मतलब ये ticket जो है मेरे को जो है ये बताया जा रहा है कि पाँच वेटिंग बच गए हैं और अट्ठासी परसेंट चांस है कंफर्म होने के। मतलब मेरे को ये मालूम है ticket कन्फर्म हो जाएगा। यहाँ पे आप एक साइन देख सकते हैं, रेड बोल रहा है नॉट लाइकली कंफर्म बोलता है, येलो कलर की मीडियम है और ग्रीन कंफर्म हो जाएगी, तो मेरा ग्रीन बताया जा रहा है। और अब मैं चलता हूँ ये सेकेंड PNR STATUS की तरफ, तो मैं यहाँ पे टाइप करूँगा फिर से PNR, तो यहाँ पे PNR ये सेकंड वाला ऑप्शन में क्लिक करूँगा। मैंने PNR कॉपी किया हुआ है, पेस्ट करूँगा। देखिए यहाँ पे भी मेरा पाँच वेटिंग ग्रीन से बता रहा है। जी एन डब्ल्यू एक सौ दो मैंने जब मैं बुक किया था एक सौ दो पूरे वेटिंग थी। देखिए मैं इसमें भी बताएगा अगर ग्रीन है तो सेवेंटी से ज़्यादा परसेंट अगर रहते हैं तो कंफर्म, मीडियम में येलो एंड रेड में नॉट कंफर्म्ड। देखिए मैंने एक स्क्रीनशॉट मैंने काटा हुआ है, आपको ये दिखा दिया हुआ है। मैंने बुक किया हुआ था, फोर्टी वन वेटिंग ही था और मैंने सोलह जून को ही बुक किया था। थर्ड स्टेप में आते हैं अपने रेल कनेक्ट में और आते हैं PNR इंक्वायरी में, आप लोग चेक कर सकते हैं।
यहाँ पे PNR इंक्वायरी में आपको टैप करने के बाद कुछ इस प्रकार का आपको आइकॉन दिखेगा। यहाँ पे आप लोग अपना PNR number डालिएगा जो ट्रांजिट टिकट कटने के बाद मिले होते हैं। इसमें अगर आपका बता दिया 75 प्लस तो मतलब ये मान लीजिए आपका ticket confirm हो जाएगा। लेकिन मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ करेंट पाँच है, लेकिन मैं यहाँ पे जब भी मैं Confirm Probablity पे चेक करता हूँ तो यहाँ पे मेरे को कुछ इस प्रकार का एरर आता है, मतलब अनेबल टू प्रोसेस रिक्वेस्ट, मतलब इस ऐप में अभी जो है प्रेडिक्शन नॉट अवेलेबल है, तो अब घर बनाने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं फोर्थ स्टेप की तरफ बढ़ता हूँ और यह स्टेप बहुत ही काम का है, क्योंकि ये स्टेप से आप क्विकली मालूम कर सकते हैं कि आपका ticket confirm होगा या नहीं, लेकिन ये स्टेप में आपको थोड़ा मैथमेटिकली ध्यान देने पड़ेंगे। तो चलिए मैं सबसे पहले इसमें लॉगिन करता हूँ। तो यहाँ पे मैं पी एन एम पिन डाल के लॉगिन किया हूँ। चूँकि यह स्टेप आपको थोड़ा मैथमेटिकली कैलकुलेशन करने हैं, चूँकि यहाँ पे आप मालूम कर सकते हैं। यहाँ से मैं पटना से वापी चेक किया हूँ, बारह जुलाई को मैंने काटा हुआ है। अब बारह को मैं देखता हूँ, मेरा तो वेटिंग है पाँच अभी बच गया, फोर्टी वन में काटा था और उस टाइम पूरा कटा था एक सौ दो, लेकिन अब कितना बचा हुआ है मेरे को ये भी चेक करना है। तो यहाँ पे देखिए बारह जुलाई को एक सौ निन्यानवे, उन्नीस जुलाई को जो है एक सौ उनचालीस एंड एंड छब्बीस जुलाई को फिफ्टी नाइन। अब देखते हैं मैं इसमें कौन कौन सा कंफर्म होने वाला है, मैं आपको बताने वाला हूँ कितना का रेशियो है। तो सबसे पहले मैं बारह जुलाई को <coughs> चेक करूँगा। मैं यहाँ पे बारह जुलाई को आई का एग्री देखिए यहाँ पे बारह जुलाई को पूरे तीन सौ तीस कटे हैं, एक सौ निन्यानवे बचे हैं। एक सौ तीस के अरक फरक का मतलब ये हुआ कि अगर और ticket बुक होंगे वो कंफर्म नहीं होंगे। मैं सेकंड में चलता हूँ, आप लोग लास्ट तक देखिए समझ में आएंगे मैं क्या आपको बताना चाह रहा हूँ। अब उन्नीस जुलाई को मैं देखता हूँ एक सौ उनचालीस वेटिंग है, छब्बीस जुलाई को देखिए फिफ्टी नाइन वेटिंग है, दो अगस्त को पंद्रह वेटिंग है। मैं उन्नीस जुलाई को चलता हूँ कि चेक कर लेता हूँ। तो उन्नीस जुलाई को मैं जब चेक करता हूँ, पैसेंजर डिटेल डाल के देखिए प्रोसेसिंग हो रही है, अनेबल टू प्रोसेस रिक्वेस्ट, कुछ एरर। हाँ फिर से देखिए एग्री, यहाँ पे है एक सौ तिरानवे बाई एक सौ उनचालीस। अगर ये भी ट्रेन में अगर हम अभी ticket बुक करते हैं तो नहीं होगी कंफर्म। क्यों नहीं होगी? चूँकि आपको एक सौ तीस जो है पूरे होने चाहिए। देखिए यहाँ पे जी एन डब्ल्यू एक सौ सोलह जहाँ पर लिखा हुआ है वहाँ एक सौ तीस के आसपास अगर होती है तभी आपको कंफर्म होगी। आइए ये वाली आप बुक कर लेंगे सौ परसेंट कन्फर्म हो जाएगा। मैं कहना चाहता हूँ कि अगर आपका लेफ्ट साइड में एक सौ तीस आसपास के रेशियो है तब आपका बुक करेंगे तो कंफर्म हो जाएगा, अदरवाइज़ नहीं हो पाएगा, चूँकि उससे ज़्यादा वो कंफर्म रेशियो हो ही नहीं रही है। आप लोग पहले ही देख चुके हैं तीन सौ तीस बाय एक सौ निन्यानवे है, मतलब एक सौ तीस के रेशियो में अगर आप बुक करते हैं उससे पहले आपका कंफर्म हो जाएगा, अदरवाइज़ नहीं हो पाएगा। आप ऐसे ही चेक कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।